Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो ये मेरा CUCET का सॉल्यूशन पार्ट थ्री है। तो आपने अगर पार्ट वन और पार्ट टू अभी तक नहीं देखा है तो आप उसे मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं, विजिट करके। मैंने उस पर जो है सॉल्यूशन प्रोवाइड कर दिया है। अब अब जो है आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स से। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, the oxidation potential for the cobalt two से कोबाल्ट थ्री जा रहा है तो शुड बी हाईएस्ट फॉर। तो आपको यहाँ पे बात बता दूँ, यहाँ पे आप जो चारों ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है तो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने का मैं आपको अप्रोच बताता हूँ कि इन सभी ऑप्शन में आप देखिए कि यहाँ पे जो है ऑक्सीडेशन स्टेट जो है सब में जो है इंक्रीज हो रहा है। यहाँ पे कोबाल्ट टू से कोबाल्ट थ्री जा रहा है, लेकिन यहाँ पे एक अगर आप ऑप्शन देखेंगे तो हमारे जो सी ऑप्शन है उसमें आप देखेंगे यहाँ पे लिगेंड्स कम हो रहा है। जहाँ पे भी लिगेंड्स कम होता है वहाँ पे ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो होता है हमारा हाईएस्ट हो जाता है, इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा। अब हम लेते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन क्वेश्चन को। ये क्या दिया हुआ है हमें कि the inverse spinel among the following. तो इसके लिए जो है मैं ट्रिक्स डालने वाला हूँ एक, अगर आप उसे देखना चाहें तो आप मेरे चैनल पर जुड़े रह सकते हैं, लेकिन अभी मैं इसे अप्रोच बताता हूँ आपको कैसे। जहाँ पे भी हमारा जिस भी हमारा जो स्पाइनल होता है उस केस में क्या होता है कि सबसे पहले मैं मैं आपको ये बता लेता हूँ कि स्पाइनल में क्या होता है, एक A two and B three type of oxides हमारा प्रेजेंट होते हैं। इसमें क्या होता है, जब बी टू जो है सॉरी बी थ्री जो है जब हमारा ऑक्टाहेड्रल साइड पे आते हैं एंड ए टू जो है जब टेट्राहेड्रल साइड पे आता है, ये हमारा नॉर्मल स्पाइनल होता है। लेकिन उसी केस में अगर हमारा बी थ्री जो है हमारा टेट्राहेड्रल साइड में आते हैं एंड ए टू जो है ऑक्टाहेड्रल साइड में आते हैं तो ये हमारा इनवर्स स्पाइनल हो जाते हैं। मतलब हमें देखना है कि कहाँ पे ए टू मतलब ए यहाँ पे मेटल को दिखा रहा है, मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट, जहाँ पे मेटल का ऑक्सीडेशन स्टेट जो है टू वाले ऑक्टाहेड्रल साइड में आ जाते हैं तो वो हमारे इनवर्स स्पाइनल हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पे ऑक्टाहेड्रल और टेट्राहेड्रल साइड हम डिसाइड कैसे करते हैं, उसके लिए जो है आपको सी एफ एस ई जानना पड़ेगा और उसे कैलकुलेट करना पड़ेगा। अगर ए टू वाले का सी एफ एस ई अगर ज़्यादा हो जाता है देन ए बी थ्री वाले से, तो ये हमारा ऑक्टाहेड्रल साइड में आ जाता है। तो अब देखिए हम यहाँ पे अप्रोच करते हैं, तो यहाँ पे देखिए जो अगर इस स्पाइनल में देखिए तो यहाँ पे जो है हमारा alkali alkali and alkaline earth metal अगर जहाँ पे भी हमारा प्रेजेंट होते हैं वहाँ पे जो है ये नॉर्मल स्पाइनल हो जाता है, इसलिए हमारा ऑप्शन ए तो नहीं होगा। दूसरा देखिए हमें M N three O four दिया हो, इसको आप लिख सकते हैं M N O M N two O three लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो एम एन वाला है ये हमारा थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है एंड ये हमारा टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, तो मतलब टू ऑक्सीडेशन स्टेट मतलब डी फाइव, और जब डी फाइव हो जाएगा तो ये तो हमारा जीरो हो जाएगा। तो ऑफकोर्स इसका जो है डी फोर वाले का सी एफ सी ज़्यादा होता है, ये ऑक्टाहेड्रल साइड में आएगा तो ये हमारा नॉर्मल स्पाइनल हो जाएगा। लेकिन उसी की जगह में अगर हम <coughs> सी की बात करें तो कोबाल्ट थ्री में अगर, अगर आप देखेंगे तो कोबाल्ट थ्री में कोबाल्ट टू पॉजिटिव हमारा एक आएगा जो कि हमारा लेफ्ट साइड वाला होगा एंड कोबाल्ट थ्री एक आएगा, और जो कि हमारा ऑक्साइड के साथ ओ थ्री के साथ में हमारा प्रेजेंट होगा, एंड यहाँ पे C O O and C O O three हमारे इस तरीके से हम लिख सकते हैं। अब देखिए ये जो सी ओ टू पॉजिटिव है ये हमारा डी सेवन हो जाएगा एंड ये हमारा क्या हो जाएगा डी सिक्स हो जाएगा। तो आपको पता है कि जैसे हमारे जो है डी पे इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं तो वहाँ पे सी एफ एस सी डिक्रीज होता है, तो मतलब इसका सी एफ एस सी कम होगा इसके हिसाब से, डी सिक्स के हिसाब से। तो यहाँ पे इसका सी एफ एस सी ज़्यादा होता है, ये सी ओ थ्री जो है ऑक्टाहेड्रल साइड पे आएगा, इसलिए हमारा ये ऑप्शन नहीं होगा। तो करेक्ट ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा।
अब लेते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोल रहा है कि which statement, which statement is correct regarding, regarding acid dissociation constant P K है। तो आपको पता है पी के ए वैल्यू जितनी ज़्यादा कम होगी वो कंपाउंड उतना ज़्यादा एसिडिटी होता है, मतलब उसका एसिडिटी, एसिडिक स्ट्रेंथ उतना ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे अगर आप ऑप्शन देखेंगे तो lower P K value represent, lower P K value represent a stronger acid, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हमारा यहाँ पे बी हो जाएगा, इसीलिए से करेक्ट ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा। मैं बाकी ऑप्शन पे फोकस नहीं कर रहा हूँ। अब देखिए यहाँ पे क्या दिया, दिया हुआ है, peroxy linkage is present in which of the following acid. तो यहाँ पे अगर आप जो सबका स्ट्रक्चर अगर, अगर आप बना के देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक चीज़ दिखेगा कि ये जो बी ऑप्शन है H two S O five, तो इसका स्ट्रक्चर आप अगर जब बनाएँगे तो देखिए सबसे पहले बता दूं तो पेरोक्सी लिंकेज क्या होता है, जहाँ पे पेरोक्साइड लिंकेज हमारा प्रेजेंट होता है, कुछ इस तरीके का लिंकेज हमारा प्रेजेंट होता है। तो आप जब H two S O five का जब आप स्ट्रक्चर बनाएँगे तो आप उसे कैसे लिखेंगे, S double bond O double bond O, यहाँ पे एच ओ, एंड यहाँ पे आप लिखते थे ओ एच, जब आप लिखते थे ये हमारा H two S O four का हो गया, लेकिन यहाँ पे ओ फाइव हो जा रहा है तो यहाँ पे एक और ओ लगा दिए, तो यहाँ पे देखिए हमारा एक पेरोक्सी लिंकेज प्रेजेंट है, इसलिए इसका करेक्ट ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in which of the following, uh, compounds the metal is in lowest oxidation state. तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है क्योंकि जब भी आपको ऑक्सीडेशन स्टेट का क्वेश्चन आए तो आए तो आप वहाँ पे हमेशा जो है एक कैसा, कैसा लिगेंड्स को, uh, कोशिश करिएगा खोजने की, वो है हमारा न्यूट्रल लिगेंड्स। तो अगर आप यहाँ पे देखें, यहाँ पे ऑप्शन ए में एन एच थ्री है एंड यहाँ पे ब्रोमीन प्रेजेंट है, एंड यहाँ पे जो अगर ब्रोमीन प्रेजेंट है तो न्यूट्रल लिगेंड नहीं है। मैं यहाँ पे ट्रिक्स के थ्रू आपको बता रहा हूँ। एंड यहाँ पे देखिए साइनाइड है, यहाँ पे भी न्यूट्रल लिगेंड नहीं है, यहाँ पे सी टू एच फोर है लेकिन C L three neutral ligand नहीं है। बट यहाँ पे लास्ट ऑप्शन देखिए सी ओ जो है इसका कंट्रीब्यूशन ही हमारा जीरो होता है एंड ये न्यूट्रल लिगेंड है। तो यहाँ पे जो आप बात कर सकते हैं कि एम एन जो है हमारा जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में है, इसीलिए हमारा यहाँ पे ये लोएस्ट ऑक्सीडेशन स्टेट प्रेजेंट है, इसलिए करेक्ट ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा। अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, the energy of the electron in a hydrogenic atom with nuclear charge varies with, किससे वेरीज होता है? तो अगर आप न्यूक्लियर चार्ज में बात करेंगे तो ये हमारा क्या होता है, minus thirteen point six Z square by N square. तो किसमें वेरी हो रहा है, हमारा जेड स्क्वायर में हमारा वेरी हो रहा है, तो जेड स्क्वायर ऊपर में है, तो करेक्ट ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ये तो होगा ही नहीं, ये भी नहीं होगा, करेक्ट ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा। अब लेते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को, the eigen value of a Hermitian operator वो क्या होता है? इसके लिए एक इन्फॉर्मेटिव चीज़ है, जो आइजन वैल्यू होता है हमारा रियल वैल्यू होता है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, an electron is found in an orbital having one radial node. अब देखिए रेडियल नोड का फॉर्मूला क्या होता है, N minus L minus one is equal कितना दिया, कितना रेडियल नोड है, one. And two angular node, जो एंगुलर नोड हमारा होता है वो एल होता है, L is equal to two दिया हुआ है। तो हमें बोला जा रहा है कि विच ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन ये है, तो देखिए एल का वैल्यू टू है, तो एल का वैल्यू को आप यहाँ पे पुट कर दीजिए। तो आप देखिए जब आप पुट करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, देखिए N minus two minus one is equal to one, तो यहाँ पे n minus three is equal to one, तो एन इज इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा फोर, तो एन का वैल्यू फोर आ गया एंड एल का वैल्यू टू था, तो एल का वैल्यू टू के लिए जो है हमारा एस पी डी आ जाएगा, तो ये फोर डी हो जाएगा। तो करेक्ट ऑप्शन हमारा फोर डी हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट ऑप्शन हमारा फोर डी हो जाएगा। तो अब लेते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। तो वो हमारा कौन सा क्वेश्चन है, नॉर्मलाइजेशन वाला कांस्टेंट है, नॉर्मलाइजेशन वाला क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ हमारा साई का वैल्यू दिया है, नॉर्मलाइजेशन आप कैसे निकालते हैं, तो नॉर्मलाइजेशन कैसे निकालते हैं मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। तो देखिए एन का वैल्यू हमें दिया हुआ है, जो साई वेव फंक्शन दिया हुआ है कितना है, n e to the power iota m x, हमें ये फंक्शन दिया हुआ है और इसे हमें नॉर्मलाइज करना है जीरो टू टू पाई के वैल्यू में। तो आप इसे कैसे करेंगे, तो देखिए सबसे पहले मैं बता दूँ जो नॉर्मलाइजेशन होता है वो psi psi star d x is equal to one होता है यहाँ पे जीरो टू टू पाई के फंक्शन में। तो हमें साई दिया हुआ है, अब साई स्टार निकालना है। तो जब भी आपका आयोटा वेव फंक्शन होता है तो वहाँ पे आपको सिंपली माइनस लगाना पड़ता है, अगर ये आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पे देखिए क्या लिखेंगे हम, n into e to the power जो आयोटा एम एक्स था वहाँ पे माइनस आयोटा एम एक्स हमारा हो जाएगा। तो ये जो हमारा वेव फंक्शन है ये हमारा साई स्टार वैल्यू हो गया। अब, अब जो है हम पहले psi psi star d x calculate करते हैं। तो देखिए इंटीग्रेशन करते हैं, तो n into e to the power iota m x into e to the power यहाँ पे एन होगा माइनस आयोटा एम एक्स, इतना हो गया। अब देखिए यहाँ पे ये वैल्यू कहाँ जा रहा है, zero to two pi and यहाँ पे डी एक्स आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, ये एन स्क्वायर हो जाएगा, ये दोनों इसे हम बाहर निकाल लेंगे and zero to two pi हो जाएगा। एंड उसके बाद हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे, उसके बाद हमारा हो जाएगा ये, ये दोनों जब हम सम करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा e to the power zero का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। जब जीरो का जो वैल्यू आ जाएगा हमारा यहाँ पे तो ये वैल्यू हमारा वन हो जाएगा इंटू हमारा डी एक्स। तो अब यहाँ पे आप देखिए हमारा क्या था, n square into e to the power zero था तो वन हो गया एंड यहाँ पे d x and zero to two pi हमारा वैल्यू हो गया। इज इक्वल टू हम इसे क्या करेंगे, n square into d x integration x into zero to two pi. तो जब आप इसे निकालेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, n square into two pi आ जाएगा। अब देखिए एन स्क्वायर टू पाई आया, ये वैल्यू आया है। अब जो इंटीग्रेशन हम निकाले थे psi psi star d x zero to two pi का वैल्यू जो हमारा था वन, तो ये हमारा वैल्यू कितना था, n square into two pi था, इज इक्वल टू वन था। तो हम क्या लिखेंगे, n square is equal to one by two pi and n is equal to one by root two pi. तो ये हमारा जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो हमारा कौन सा ऑप्शन है, हमारा ऑप्शन है बी। यहाँ पे आप जो है, यहाँ पे आप देखिए सॉल्यूशन भी आप देख सकते हैं। अगर आपको ये सॉल्यूशन और अच्छे से चाहिए तो आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड लास्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, the well behaved wave function for the following function is. तो देखिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो वेल बिहेव्ड फंक्शन होता है इसको निकालने का एक तरीका होता है। आपको सिंपली करना क्या है, जो x की जो वैल्यू है उसे आपको इन्फिनिटी पुट कर देनी है एंड साई का वैल्यू जब इन्फिनिटी आ जाएगा तो वो नॉट एक्सेप्टेबल हो जाएगा, और जब नॉन नॉट एक्सेप्टेबल हो जाएगा तो वो, वो वेल बिहेव नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए एक एक करके जो हम सबको पुट करते हैं।
तो सबसे पहला हमारा ऑप्शन क्या है, टेन एक्स स्क्वायर। जब आपको पता है एक्स का वैल्यू जब हम इन्फिनिटी पुट करेंगे तो टेन एक्स का वैल्यू भी इन्फिनिटी आ जाएगा, तो ये हमारा नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन एक्स स्क्वायर है, तो एक्स का वैल्यू हम इन्फिनिटी पुट करें तो इन्फिनिटी का स्क्वायर इन्फिनिटी स्क्वायर आ जाएगा। एंड तीसरा में है e to the power x square है, तो एक्स का वैल्यू इन्फिनिटी पुट करें तो ई टू द पावर हमारा इन्फिनिटी हो जाएगा and e to the power infinity infinity ही होगा। अब बचा लास्ट ऑप्शन, तो e to the power minus x square दिया हुआ, इसे आप लिख सकते हैं one by e to the power x square. अब जो है e to the power x square को जो आप क्या करेंगे, e to the power infinity and e to the power infinity मैंने क्या बोला infinity and one by infinity equal to zero, मतलब साई का जो वैल्यू है हमारा जीरो आ रहा है, मतलब ये हमारा फाइनाइट है, इसीलिए हमारा एक्सेप्टेबल यहाँ यानी जो है वेल बिहेव्ड है, इसीलिए करेक्ट ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा। तो इस तरीके से जो आप इन सभी क्वेश्चंस को जो सॉल्यूशन कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर सॉल्यूशंस के साथ में।